So there is so much debate on internet के कुछ लोग कह रहे हैं कि इन्फ्लुएंसर्स कह रहे हैं कि Pakistan छोड़ दो, कुछ लोग छोड़ के चले भी गए हैं, कुछ सो कॉल्ड स्कॉलर्स जो थे, जैसा कि हमाद साहबी की एक वीडियो चल रही थी कि वो लोगों को कह रहा है कि यहाँ से आपने बाहर नहीं जाना और ख़ुद जो है वो लंदन में बैठा है। सो, हर बंदा जो है ना, ख़ास तौर पे जो ग्रेजुएट्स, आप देखें सिक्सटी सिक्स परसेंट नौजवान हैं Pakistan में, ख़ास तौर पे जो ग्रेजुएट्स हैं वो कंफ्यूज हैं। सिंपल सी बात है, मेरे समेत सारे कंफ्यूज हैं। So what is the ultimate solution? देखें, कोई भी जो बंदा है ना, उसकी एक अपनी सोचने की डायरेक्शन होती है, उसका एक अपना अंदाज़ होता है। मैं कभी भी ये नहीं कहूँगा कि बाहर नहीं जाना चाहिए। अगर आपकी ज़िंदगी का मकसद है, अब एक बंदा है वो लंदन जाना चाहता है, अमेरिका जाना चाहता है, वो जो है ना स्विट्ज़रलैंड जाना चाहता है, ऑस्ट्रेलिया जाना चाहता है, उसकी ज़िंदगी के एक ख्वाब है तो उसे ज़रूर पूरा करना चाहिए। इसमें कोई बुरी बात नहीं है, वो जाए वहाँ पे रहे। देखें, अल्लाह ने ताला ने हमें एक ही ज़िंदगी दी है, हमें चाहिए कि जिस तरह हमारा दिल करता है ना उस तरह उसको गुजारें। आप ये ना कहें कि मैं बाहर जाऊंगा तो Pakistan का क्या होगा। Pakistan का मालिक अल्लाह ताला है, ये चल ही जाएगा। हम नहीं भी होंगे तो जिस अल्लाह ने इसको बनाया वो इसको चलाएगा भी। जो मेंटालिटी है कि बाहर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, जो डिबेट है, मेरे ख्याल से हमें इसके बारे में थोड़ा क्लियर हो जाना चाहिए कि ये डिबेट है क्या। देखें, जब हम बाहर का नाम लेते हैं, हम कहते हैं वहाँ पे सहूलतें होंगी, ये होगा वो होगा, हर बंदे को सहूलतें चाहिए। जो मेरा पॉइंट है वो ये है कि हर बंदा अपनी ज़िंदगी में कोई ना कोई चीज़ सेक्रीफाइस कर रहा होता है, क्योंकि ये दुनिया मुकम्मल नहीं है। एक बंदा है, उसके पास पैसा बहुत है, लेकिन शायद उसे भूख ना लगती हो, अब वो उसकी सेक्रीफिकेशन है। एक बंदा है, उसके पास पैसा नहीं है, लेकिन उसकी ज़िंदगी में सुकून बहुत है। अब उसके पास लग्जरी लाइफ नहीं है लेकिन सुकून बहुत है, यानी उसने लग्जरी लाइफ को कुर्बान कर दिया। हर बंदा जो है वो किसी न किसी चीज़ को सेक्रीफाइस कर रहा होता है, सिंपल, यानी दुनिया मुकम्मल है ही नहीं। अगर आप इस चीज़ को सेक्रीफाइस कर सकते हैं कि आप परदेस में ज़िंदगी गुजार सकते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी अच्छी हो, सिस्टम अच्छा हो, जो है अच्छी बिल्डिंग्स हों, यानी जैसा कल्चर होता है ख़ास तौर पे जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ का, कि वहाँ पे सिस्टम अच्छा हो, यानी थोड़ा इकोनॉमिकली भी बंदा फिट हो जाए, और उसके बदले में आप ये जो आपकी Pakistan की ज़िंदगी है इसको सेक्रीफाइस कर सकते हैं। आप कहते हैं कि ठीक है, माँ बाप से, बहन भाइयों से, दोस्तों से, अपने कल्चर से दूर हो जाएंगे, लेकिन एक अच्छी लाइफ तो मिलेगी। अगर आप कहते हो कि ये वर्दी है, यानी इस चीज़ को सेक्रीफाइस करना, तो do it, simple. यानी अपने दिमाग में सोचेंगे यार ये मैं कर सकता हूँ, यानी आपको इस चीज़ के साथ इतनी मोहब्बत नहीं है तो आप सेक्रीफाइस कर दें। आप इसको सेक्रीफाइस करेंगे, आपको एक अच्छी चीज़ मिलेगी।
आप कहते हो कि नहीं जी मैं जो है ना बाहर नहीं जा सकता क्योंकि परदेस में जो है मुश्किल होती है, Pakistan है मेरा, ख़ास तौर पे कई कई लोग, मेरा एक दोस्त है वो एक ही अम्मी अब्बू का एक ही एक ही बच्चा है, तो वो कह अब उसका दिल है बाहर जाने को, लेकिन वो ये भी कहता है कि यार मेरे पेरेंट्स का क्या होगा, मैं तो एक ही उनका बच्चा हूँ। तो मैं उसने उसे यही बोला है कि अगर आप सेक्रीफाइस कर सकते हो इस चीज़ को तो जाओ, अगर आप कहते हो कि नहीं मैं सेक्रीफाइस नहीं कर सकता अपने माँ बाप को, यानी जो परदेस है मैं उसकी खातिर इन दोनों चीज़ों को सेक्रीफाइस नहीं करना चाहता तो मैं नहीं जा रहा। तो दैट इज़ सिंपल कॉन्सेप्ट कि अगर आप एक चीज़ को सेक्रीफाइस करोगे तो अल्लाह ताला आपको दूसरी देंगे, लेकिन सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो ये सिंपल सा रूल है, इसमें कोई डिबेट नहीं है कि जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। अब हर बंदा अपना देखे कि यार मैं जा सकता हूँ नहीं जा सकता हूँ। And there is an ultimate solution. अगर आप, मेरा दिल था जाने का, मैं नहीं गया, मैंने आइल्ट्स किया, मेरा दिल था ऑस्ट्रेलिया जाने का, मैं किस वजह से नहीं गया, मैं वो अल्टीमेट सोल्यूशन आपको बताता हूँ। वहाँ पे मेरे कुछ दोस्त थे, उनसे जब बात होती थी तो वो दो हज़ार तीन हज़ार डॉलर कमाते थे, यानी जो सेटल थे, नए नहीं, नए जाके सेटल होना थोड़ा मुश्किल होता है, टाइम लगता है। जो सेटल थे वो तीन हज़ार डॉलर इवन कि चार हज़ार डॉलर कमाएंगे, लेकिन उसमें से ख़र्चा भी होगा, ज़ाहिर सी बात है। चार हज़ार डॉलर सीधा साधा आठ दस लाख रुपया बनता है, तो उसमें से कुछ आप खर्चा कर दें, चलें वन थाउजेंड या फाइव हंड्रेड डॉलर खर्चा कर दें तो पीछे तीन हज़ार डॉलर बच जाएंगे। तो तीन हज़ार डॉलर बच जाएंगे, वो छः सात लाख कमाएगा महीने का, तो उसकी जो फैमिली है Pakistan में वो उसको भी भेजेगा और यानी उसका एक सिस्टम चल जाएगा। लेकिन अगर आप कीप द एंड फर्स्ट रखें, कीप द एंड फर्स्ट ये है कि आप इसी सिचुएशन को पंद्रह बीस साल के बाद देखें तो आपके पास दो ऑप्शन बचते हैं। एक ये बचता है कि या तो आप अपनी सारी फैमिली को ही उधर ले जाओ, अपनी बीवी बच्चे सब कुछ उधर ही ले जाओ, उधर ही रहो। दूसरा ये बचता है कि आप जो है Pakistan में इन्वेस्टमेंट करो, जो कि मोस्टली लोग करते हैं, वहाँ से पैसा कमा के Pakistan में इन्वेस्ट करें, पैसिव इनकम जो रियल स्टेट, सारे फॉरेनर्स रियल स्टेट में इन्वेस्ट करते हैं, रियल स्टेट में इन्वेस्ट करें या अपना कोई बिजनेस देखें और फिर कुछ अरसे के बाद वापस आ जाएं। यानी मोस्टली लोग ये करते हैं, बहुत कम ऐसे होते हैं जो सारी फैमिली को उठा के उधर ले जाते हैं। एक तो ये सोल्यूशन है। दूसरा सोल्यूशन ये है जो मेरे माइंड में आया वो ये था कि आजकल दुनिया एक ग्लोबल वर्ल्ड है। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो घर बैठ के पंद्रह सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार डॉलर कमा रहे हैं। जब मेरे उस दोस्त ने मुझे बताया जो ऑस्ट्रेलिया में है कि मैं इतने कमाता हूँ, तो मैंने अपने दिमाग में सोचा कि यार मैं ऐसे बंदे को भी जानता हूँ जो तीन हज़ार डॉलर, पंद्रह सौ, दो हज़ार यानी घर बैठ के कमा रहा है और वो एक मल्टीनेशनल कंपनी के साथ काम कर रहा है, यानी सारा उसका सिस्टम वही है, यानी उसको पैसा भी अच्छा मिल रहा है, घर में भी बैठा हुआ है। तो मैंने सोचा कि यार इस दुनिया में क्यों ना एंटर हुआ जाए, यानी कि एक थर्ड सोल्यूशन कि आप काम जो है वो मल्टीनेशनल कंपनीज़ का कर रहे हैं, घर में भी हैं, आपकी जो पे है वो भी डॉलर्स में है, यानी कि वहाँ के मज़े आप Pakistan में बैठ के ले रहे हैं इन शॉर्ट।
तो मैंने ये सोचा और मैंने अपनी लाइफ को इधर मूव करवा लिया। मैं आ गया डिजिटल दुनिया में और मैंने वो स्किल सीखना शुरू कर दी। और ये नहीं कि मुझे ये ऑप्शन अच्छा लगा और ये बेहतर ऑप्शन है, एक अल्टीमेट सोल्यूशन है। परदेस से भी आप बच गए, आपको ये भी झंझट नहीं है कि घर वालों को क्या होगा, ये भी कोई टेंशन नहीं है। आप सुकून से घर में बैठ के काम करते हो। घर में बैठ के जब आप काम करते हो आप साइकोलॉजिकली बहुत स्ट्रांग होते हो। आपको पता होता है मैं बारह बजे, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, चार बजे तक काम कर रहा हूँ, दबा के काम कर रहा हूँ, कोई टेंशन नहीं है। आप घर में हैं, आप फैमिली का हर इवेंट जो है उसको एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन वही बात है कि मुझे लगा कि मैं अगर वहाँ जाऊँगा तो फिर वापस आऊँगा, यानी मुझ मैंने अपने लिए बेहतर नहीं समझा, तो मैंने वो एक थर्ड सोल्यूशन फाइंड कर लिया। और जो लोग इस थर्ड सोल्यूशन को अवेल करना चाहते हैं उनको मैं यही कहूँगा कि आप मैकेनिकल इंजीनियर हो, आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हो, आप जियो साइंटिस्ट हो, आपकी जो भी डिग्री एमबीए है, सॉफ्ट स्किल्स के बारे में रिसर्च करें। जो सॉफ्ट स्किल आपको अच्छी लगती है, कॉपी राइटिंग है, designing, video editing, web designing, programming, artificial intelligence, content writing, इतनी ज़्यादा स्किल्स हैं कि हमारी सोच है। जो भी स्किल आपको अच्छी लगती है उसके कोर्सेज़ करो, फ्री कोर्सेज़ यूट्यूब पे, कोर्सेरा पे, यूडेमी पे पड़े हुए हैं, फ्री कोर्सेज़ करें, उसको टाइम दें, उसको सीखें और उसमें आप एक्सपर्ट बनें। एक मैकेनिकल इंजीनियर हैं, मुझे उनका नाम अभी नहीं आ रहा याद, वो तकरीबन एक अरब रुपए कमा चुके हैं, Pakistan में रहते हैं, एक अरब रुपए Pakistan में रह के कमा चुके हैं। तो वो यही अपनी स्टोरी सुनाते हैं कि मैं मैकेनिकल इंजीनियर था और पे भी कम थी, जॉब भी फील्ड में होती थी, तो मुझे वो काम अच्छा नहीं लगा, तो मैंने कॉपी राइटिंग सीखी और मैंने बहुत पैसा बना लिया। और मैं कितने लोगों को ऐसा जानता हूँ जिन्होंने एम बी बी एस किया हुआ है या एम बी ए किया हुआ है या उन्होंने जो है कि कोई और फील्ड में डिग्री की हुई है, लेकिन उन्होंने सॉफ्ट स्किल सीखी, क्योंकि दिमाग तो अल्लाह ने आपको दिया हुआ है। डिग्री का फ़ायदा ये होता है कि आप आपका एक लेवल हाई हो जाता है, आपकी जो लर्निंग है वो तेज़ हो जाती है। तो उसके बाद आप एक सॉफ्ट स्किल सीखें, उसके बाद आप आ जाएँ इस दुनिया में। टाइम लगता है, यानी मैं ये नहीं कहूँगा कि आज़ाद चाय वाले की तरह कि आपको छः महीनों में मैं मास्टर मास्टर ऐसा नहीं होगा, इट विल टेक टाइम. मुझे तकरीबन समझ लें दो साल लगे हैं, यानी चार पाँच सालों से मैं इस कोशिश में था कि मैं जो है इस डिजिटल दुनिया में आऊँ, तो मुझे दो साल लगे हैं प्रॉपर कि मैंने अपना सारा जो था सेटअप वो डिजिटल दुनिया में कन्वर्ट किया। पहले मैं फ़िज़िकल जॉब्स करता था, अब वो छोड़ दी और अब मैं सारा का सारा अपना जो वर्क है वो डिजिटल दुनिया में लाया हूँ। और मुझे ये सोल्यूशन अच्छा लगा क्योंकि बाहर जाना मेरे मुझे लगता था कि मैं कुछ चीज़ों को सेक्रीफाइस नहीं करना चाहता। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि अगर आप सेक्रीफाइस कर सकते हैं तो जाएं, अगर आप कहते हो कि मैं सेक्रीफाइस नहीं करना चाहता ये वो है, तो अल्टीमेट सोल्यूशन यूज़ करें। And there is no shame, अगर आप जाना चाहते हैं तो जाएं, मैं तो कहूँगा कि जाएं, क्योंकि वापस में Pakistan में ही पैसा आएगा। और एक मुसलमान जो है ना, उसका जो माइंड सेट है वो वसी होना चाहिए। वो कहते हैं कि चीनो अरब हमारा, हिंदुस्तान हमारा, हम हैं मुस्लिम, वतन है सारा जहाँ हमारा। मुसलमान जहाँ भी जाएगा वो अगर वो अच्छा मुसलमान है तो लोग उससे इंस्पायर होंगे, लोगों को इस्लाम के बारे में पता चलेगा, लोगों को Pakistan के बारे में पता चलेगा, वो Pakistan में पैसा लेके आएगा। And it is good thing. अगर हम जो लोग बाहर जाते हैं वो मुल्क के एम्बेसडर होते हैं, वो पैसा लेके आते हैं, इट इज़ यानी ये बुरी चीज़ नहीं है। तो ये जो स्टिग्मा बना दिया है कि भागो भागो, ऐसी ऐसी बात नहीं है, वो लोग वापस मुल्क में ही आते हैं। So this is my concept about अगर आप बाहर जाना चाहते हैं या आप इस बारे में सोच रहे हैं तो there is ultimate solution and जो भी एक आपको क्लैरिटी आ जाएगी इस वीडियो से कि आपको क्या करना है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।